नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत है Chartmojo की नई वीडियो में। एंड आई होप आप सभी ने हमारा दिवाली का जो स्पेशल वीडियो था वो देखा होगा, जिसमें मैं और अभिषेक आपको जो लॉन्ग टर्म के हिसाब से साउंड स्टॉक है उसके बारे में हम जरा चार्ट पे और फंडामेंटली डिस्कस कर रहे हैं। बाकी अभी नेक्स्ट वीक बनाएंगे फंडामेंटली क्या लग रहा है मार्केट के अंदर, क्योंकि ये हफ्ते आने वाले हफ्ते में जो ट्यूसडे है पाँच तारीख को यूएस का election है और हमारे उधर ज़्यादातर वेनसडे को उसका असर देखने मिलेगा। तो I think ये एक Volatility वाला एक इवेंट बन सकता है जहाँ पे निफ्टी भी थोड़ा एक ज़्यादा पॉइंट में स्विंग करे और उसके बाद थोड़ा I think clarity मिलेगी। तो अभी थोड़ा टेक्निकली स्टडी करते हैं और टेक्निकली अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे हमको दिखाई देता है कि मार्केट के अंदर निफ्टी एक बार फॉल किया, हॉल्ट हुआ, फिर फॉल किया और अभी ये हॉल्ट हो गया है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फॉल, हॉल्ट, फिर से फॉल बना, फिर हॉल्ट बना। अच्छा, इस बीच जब ये फॉल हो रहा था तो फॉल होने के साथ साथ ये एक दो दिन रेस्ट लेता था बीच में, फिर फॉल करता था। तो I think अभी फिलहाल के लिए बायस अगेन माइनर नेगेटिव ही रख के चलेंगे और उसकी वजह ये रहेगी कि जब तक ये फॉलिंग रेजिस्टेंस लाइन नहीं निकालेगा तब तक हमें स्ट्रेंथ का आइडिया नहीं लगेगा। अगर मार्केट के अंदर स्ट्रेंथ रहेगी तो चार्ट हमें बताएगा कि मार्केट के अंदर अब स्ट्रेंथ आ गई है और वो ये ट्रेंड लाइन को ब्रीच करके हमें एक अच्छी क्लोजिंग देगा। उससे हमें यह आइडिया लगेगा कि फाइनली सेलिंग थोड़ी अब कम हुई है। अगर हम एफआई के सेलिंग नंबर्स देखते हैं तो एफआई के लगभग एक लाख करोड़ प्लस की सेलिंग लास्ट मंथ थी। अब ये महीने देखते हैं कि पहले दस दिन रहेगी या पहले पंद्रह दिन या ये पूरे महीने सेलिंग और चलेगी, उससे भी थोड़ी और क्लैरिटी मिलेगी। तो दोस्तों अब यहाँ पे निफ्टी के लिए काफ़ी जो एक इंपॉर्टेंट लेवल है वो रहेगा twenty four thousand and seventy five. तो ये चौबीस हज़ार पचहत्तर वाला जो लेवल है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। I think ये ब्रीच होगा तो नेक्स्ट सीधा ट्वेंटी थ्री नौ सौ के लेवल पे जो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं वहाँ तक एक जर्नी कर सकता है और ट्वेंटी थ्री सेवन फिफ्टी, तो ये दो लेवल पे हमें एक बार वॉचफुल रहना होगा। खासकर आपका जो twenty four thousand seventy five का जो लेवल है ये अगर निकलेगा तो प्रेशर बनेगा। अब दोस्तों कोई एग्रेसिव लेवल अगर हम बात करते हैं तो मेरे हिसाब से twenty four thousand one seventy five, तो twenty four thousand one seventy five को अगर कोई एग्रेसिवली ट्रेड करते हैं तो उनके लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये अगर लेवल टूटेगा तो वीकनेस या हम बोल सकते हैं कि बेयर्स का जोर बढ़ेगा मार्केट के अंदर। अब दोस्तों ऊपर का लेवल अगर हम देखें तो ये फॉलिंग रेजिस्टेंस लाइन नीचे बन रही है, साथ ही साथ twenty four thousand five fifty को अब हम इंपॉर्टेंट मान लेंगे और twenty four thousand five fifty के ऊपर की अगर क्लोजिंग मिलेगी तो हम समझेंगे कि बुल्स फाइनली वापस से कंट्रोल लेने की कोशिश कर रहे हैं। बैंक निफ्टी की बात करते हैं, ये एक साइडवेज में फंसा हुआ है और साइडवेज में फंसने के कारण यहाँ पे एक रेंज बन गई है। मेरे हिसाब से निफ्टी पे ज़्यादा क्लियर सिग्नल मिलेगा बैंक निफ्टी के अगेंस्ट, बट बैंक निफ्टी पे अगर कोई एग्रेसिव लेवल चाहिए तो मेरे हिसाब से fifty one का होगा। अगर 51,000 के नीचे ब्रीच करता है बैंक निफ्टी तो इंट्राडे के अंदर अपॉर्चुनिटी ओपन होगी 50,500 एंड 51,000 की। मिड कैप अगर हम देखते हैं तो निफ्टी की तरह ही अब ये रेस्ट ले रहा है। फर्स्ट फॉल अगर हम देखते हैं मिड कैप के अंदर तो पुल बैक ज़्यादा था, इससे मिड कैप की आउट परफॉर्मेंस का पता चल रहा था। सेकेंड टाइम अगर अब हम फॉल देखते हैं तो यहाँ पे फॉल बड़ी बनी और पुल बैक जो था वो थोड़ा ही था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ए टू बी ट्रैवल किया प्राइस, और ए टू बी ट्रैवल करने के बाद ये पुल बैक लगभग 50% के आसपास थी। लेकिन जब सेकेंड बार हम गिरे तो वीकनेस ज़्यादा थी, इस वजह से जो ये पुल बैक था वो कमज़ोर पुल बैक बना और लगभग हम 33% के आसपास तक ही रिकवर कर पाए। ओके, तो इसके वजह से आ, मेरे हिसाब से वीकनेस जो है वो दिखाई देती है बैंक मिड कैप निफ्टी के अंदर। और अगर मिड कैप निफ्टी के अंदर तो लेवल काफ़ी क्लियर है, एक बार मैं क्लीन कर देता हूँ जरा ये। तो मिड कैप निफ्टी के अंदर हम एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे, वो ट्रेंड लाइन से जैसे हमने पहले एक बार निफ्टी पे की थी, आर्ली चार्ट पे चलते हैं और यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बना देते हैं और इस ट्रेंड लाइन से हमें पता लग जाएगा कि मिड कैप निफ्टी वीक हो रहा है और इंपॉर्टेंट लेवल है 55,750 का। अगर 55,750 ब्रीच हो जाता है तो मेरे हिसाब से एक बार के लिए डाउनवर्ड प्रेशर बनेगा मिड कैप निफ्टी के ऊपर। अब दोस्तों ये ब्रीच होने के बाद 54,500 और 54,000 हमें इंट्राडे में एक बार दिख सकता है और डाउनवर्ड जर्नी शुरू हो सकती है। अगर ऊपर गया मिड कैप निफ्टी तो भी लेवल क्लियर है। ऊपर के साइड देखे तो एक बार के लिए अगर स्ट्रेंथ बनेगी तो यहाँ पे रीटेस्ट हो सकता है और उसके बाद फॉल आए या ऊपर जाए, जैसा भी रहेगा डेटा। लेकिन अभी बायस क्योंकि माइनर नेगेटिव है इसलिए थोड़ा डाउनवर्ड के सिनेरियो ज़्यादा लग रहे हैं। डाउ की बात करें तो यहाँ पे ब्रेकडाउन का अटेम्प्ट हो गया था, फ्राइडे के दिन डाउ ने रिकवरी की कोशिश की, लेकिन डॉलर इंडेक्स जो था आपका वो देखिए यहाँ पे डॉलर इंडेक्स नीचे गिर रहा था, लेकिन यहाँ पे एक शार्प रिकवरी आई डॉलर इंडेक्स के अंदर, डॉलर इंडेक्स ऊपर गया और यहाँ पे आपका डाउ के अंदर फिर डाउनवर्ड प्रेशर बना। इसके साथ साथ बॉन्ड यील्ड जो है वो भी एक क्रिटिकल लेवल पे है। अब जैसे ही ये आपको दिख रहा है यहाँ पे एक चैनल टाइप स्ट्रक्चर जो बन रहा है बॉन्ड यील्ड पे, ये अगर ब्रीच हो जाएगा तो मेरे हिसाब से फिर इस तरीके से कुछ चैनल, प्रॉपर चैनल तो नहीं है हालांकि, लेकिन लगभग थोड़ा सा जो आगे जैसा चैनल बढ़ेगा तो रेंज कम हो रही है। बट यहाँ पे 4.5 का लेवल अगर ब्रीच हो जाएगा, 4.4 टू 4.5 काफ़ी इंपॉर्टेंट ये लेवल है। ये लेवल ब्रीच हो गया तो मेरे हिसाब से फिर डाउ के अंदर एक करेक्शन बनेगा। बाकी अभी देखते हैं, election भी है तो डाउ, वैसे ट्रम्प की जो विक्ट्री है वो काफ़ी ज़्यादा फैक्टर इन कर रहा है मार्केट, यहाँ पे हमें दिखाई देगा। अगर फर्दर कुछ डॉलर इंडेक्स अगर नीचे की तरफ यहाँ पे टच करके जाता है काफ़ी क्विक, sorry bond yield quick अगर नीचे की तरफ जाता है तो फिर ऐसा लगेगा कि एक बार के लिए मार्केट के अंदर जो एस्टिमेट करके चल रहे हैं ट्रम्प जो जीतेंगे वो नहीं हो हुआ या होगा। बाकी हमको छः तारीख को तो पता लग जाएगा। बट यहाँ पे ये जो शार्प ब्रेकडाउन ऐसा लग रहा था लोगों को कि ये फॉल्स हो गया, यहाँ पे हर्डल लग के फाइनली डॉलर इंडेक्स नीचे जा रहा है। ये जो शार्प यूटर्न यहाँ पे हमको देखने मिला है और मेरे हिसाब से डाउ के अंदर कल के दिन फिर से थोड़ा बहुत डाउनवर्ड प्रेशर बन सकता है, जो निफ्टी को भी फिर थोड़ा बहुत निगेटिव कर सकता है। अब दोस्तों यहाँ पे ब्रेंट की बात करते हैं, ब्रेंट नीचे चले गया तो ब्रेंट जो है वो लगभग एक चैनल टाइप स्ट्रक्चर में ट्रेड करने की यहाँ पे कोशिश कर रहा है। फिलहाल ब्रेंट को अवॉइड कर सकते हैं, माइनर न्यूट्रल टू एक बार बोल सकते हैं न्यूट्रल टू माइनर पॉजिटिव बन रहा था, खासकर जो लास्ट अगर प्रीवियस अगर हम ट्रेडिंग सेशन देखते हैं ब्रेंट के अंदर फ्राइडे का जो हमारे इधर हॉलीडे था, थर्सडे के नाइट को न्यूज़ आई थी कि ईरान इसराइल का जो मसला चल रहा है उसके अंदर ईरान ने बोल दिया कि हम रिटेलिएट करेंगे, उस वजह से ब्रेंट फिर ऊपर चले गया। लेकिन न्यूज़ आने के बाद एंड ऑफ द डे ये डिस्काउंट होके वापस ब्रेंट नीचे आ गया। तो यहाँ पे थोड़ी बहुत चॉपीनेस रहेगी, क्लियर अभी तक कोई मूव नहीं दिख रही। गोल्ड सिल्वर ऊपर ही है तो आई थिंक इसके ऊपर थोड़ा बहुत करेक्शन है, ये रूटीन करेक्शन है। यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बनेगी सिल्वर पे, मेरे हिसाब से ये ब्रीच नहीं करना चाहिए सिल्वर को, और ब्रीच नहीं करेगा तो एक हायर हाई हायर लो बनाते हुए चलेगा। बाकी अगर ब्रीच हो गया तो थोड़ा बहुत चॉपी बन सकता है। बात करते हैं काउंटर की, एक काउंटर मेरे को चार्ट स्टडी पे आया है, थोड़ा सा नेगेटिव बेरिश साइड है, वो है ब्रिटानिया का स्टॉक। तो यहाँ पे ब्रिटानिया ने क्या किया है, एक बेयर फ्लैग पैटर्न बनाया है। तो दोस्तों बिल्कुल निफ्टी की तरह ही अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे ब्रिटानिया पे एक ट्रेंड लाइन जारी थी, ये ट्रेंड लाइन आप देख सकते हो। ये ट्रेंड लाइन जब टूटी उस टाइम पे Volatility बनी, Volatility बनने के बाद एक ब्रेकडाउन यहाँ पे मिला, ब्रेकडाउन के बाद अब इसका जो पुल बैक है वो काफ़ी वीक है। अगर इसका 200 डे का मूविंग एवरेज भी देखें तो 200 डे का मूविंग एवरेज काफ़ी नियर अब आ रहा है, बट मेरे हिसाब से एक बार 55,000 या फिर हम बोल सकते हैं fifty six hundred, sorry fifty five thousand नहीं, 5600 का जो लेवल है वो एक ब्रेकडाउन का लेवल बनेगा। जैसे ही 5600 टूटा, मेरे हिसाब से इमीडिएट इंट्रा इंट्राडे बेसिस में एक बार के लिए 100 पॉइंट का तो ये 200 डेमा पे टच होना चाहिए, बाकी उसके भी 200 डेमा के भी टूटने के चांसेस बनेंगे। लेकिन हमें ब्रेकडाउन कब मिलेगा, जब 5600 का लेवल ब्रीच होगा। तो आई थिंक यहाँ पे एक ही काउंटर के ऊपर चार्ट स्टडी करके जाएंगे क्योंकि Volatility बन सकती है, और साथ ही साथ इसके अंदर भी ऑप्शन स्ट्रैटेजी के थ्रू हम एक बार वर्क कर सकते हैं। उससे ये होगा कि थोड़ा रिस्क कम हो जाएगा, बाकी Volatility रहेगी। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें, नए हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Till then take care, I will meet you in the next video.